नमस्कार दोस्तों, मैं Sonam Jain और आप सभी देख रहे हैं S J Sonam. S J Sonam channel पर आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज की कहानी है नंदोई जी की घटिया सोच। यदि आप सभी को मेरे द्वारा लिखी गई ये कहानी पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। पास में जो बेल आइकन का बटन है उसे भी जरूर प्रेस कर दीजिएगा, क्योंकि उसी से मिलेंगी आप सभी को मेरी आने वाली हर कहानी की नोटिफिकेशन। कहानी पसंद आने पर वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, क्योंकि आप जानते हैं जब आप करते हैं वीडियो को लाइक तो मुझे मिलती है नई नई kahaniyan लिखने के लिए प्रेरणा। और कहानी को अपनों के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए कहानी शुरू करते हैं। रमेश जी की बेटी पल्लवी आज उछलते हुए घर आती और अपने मम्मी पापा से कहती, मम्मी पापा देखिए मेरा रिजल्ट आ गया, मैंने स्कूल में टॉप किया है। अपनी बेटी का रिजल्ट देखकर रमेश जी और सुनीता जी तो बहुत खुश होते और रमेश जी अपनी बेटी से कहते हैं, मैं तो जानता ही था कि तुम इतने अच्छे नंबरों से पास होगी, आखिर तूने दिन रात इतनी मेहनत जो की है। तब पल्लवी कहती, पापा मैं आगे डॉक्टरी की पढ़ाई करना चाहती हूँ। यही सुनकर रमेश जी और सुनीता जी एक दूसरे की तरफ देखने लगते और सुनीता जी अपनी बेटी से कहती, पर बेटा इसके लिए तो बहुत पैसे चाहिए होंगे और हमारे पास इतने पैसे कहाँ हैं कि हम तुम्हें आगे डॉक्टरी करा सकें। यही सुनकर पल्लवी का चेहरा उतर जाता और वह दुखी होकर कहती, पर माँ डॉक्टर बनना मेरा सपना है और मैंने इसके लिए ही इतनी मेहनत की है। तब रमेश जी ने कहा, बेटा तुम चिंता मत करो, तुम आगे डॉक्टरी की पढ़ाई करोगी। अब जाओ एक खुशखबरी अपने सभी दोस्तों को सुनाकर आओ और यह लो पैसे, सबका मुंह तो मीठा कराओगी ना। पैसे लेकर पल्लवी अपनी सहेलियों के घर चली जाती और वहाँ सुनीता जी रमेश जी से कहती, आखिर बेटी से झूठ बोलने की क्या ज़रूरत थी। रमेश जी ने कहा, क्या झूठ बोला मैंने अपनी बेटी से? सुनीता जी ने कहा, यही कि आप उसे बाहर पढ़ने के लिए भेजेंगे, जबकि घर की परिस्थितियाँ इस लायक नहीं है। पहले तो आपके पास कम से कम एक अच्छी नौकरी थी, लेकिन अब तो वह भी चली गई। घर का खर्च तो बड़ी मुश्किल से चल रहा है और आप कह रहे हैं कि आप अपनी बेटी को पढ़ाने के लिए बाहर भेजेंगे, और महंगाई देखिए दिन पर दिन बढ़ती ही जा रही है। तब सुरेश जी कहते हैं, तुम उसकी चिंता मत करो, मैं अपनी बेटी की खुशी के लिए इतना तो कर ही सकता हूँ, और रही बात पैसों की तो वही तो हमारे पास हैं। सुनीता जी ने कहा, पैसे कहाँ हैं हमारे पास? रमेश जी ने कहा, तुम्हें याद है ना, आज से दो वर्ष पहले जब मेरी छोटी बहन निशा और बहनोई जी विकास हमारे घर आए थे और उन्होंने हमसे कहा था, भैया हमें कुछ पैसों की ज़रूरत है, एक छोटा घर ले रहे हैं, यदि आप कुछ पैसे दे देते तो मदद हो जाती, और हमने उन्हें पाँच लाख रुपए दिए थे। सुनीता जी ने कहा, हाँ याद है, उन्होंने कहा था कि अभी आप उधार समझ कर दे दीजिए और फिर बाद में ब्याज सहित लौटा देंगे, लेकिन आपने कहा कि अपनी छोटी बहन से हम ब्याज थोड़ी ना लेंगे, आप मूल वापस कर देना। लेकिन उस दिन से ना ही उन्होंने ब्याज दिया और ना ही मूल। और उन पैसों का भी इंतज़ाम आपने कितनी मुश्किल से किया था, यह भी मैं बहुत अच्छे से जानती हूँ। उन पैसों के लिए मुझे अपने सोने के कंगन बेचने पड़े थे। आप जहाँ नौकरी करते थे वहाँ से ब्याज पर पैसे लिए थे और जो थोड़े बहुत पैसे हमने अपनी बेटी की भविष्य के लिए जोड़ कर रखे थे वह भी उन्हें हमने दे दिए थे। मैंने आपसे कहा भी था कि कम से कम जो पैसे जमाए वही तो मत दीजिए, लेकिन आपने क्या किया, बिना सोचे समझे सारे पैसे अपनी छोटी बहन को दे दिए और उस दिन से आपकी छोटी बहन ने एक बार भी नहीं कहा कि भैया हमें आपके पैसे लौटाने हैं। जो पैसे बेटी के भविष्य के लिए जमा किए थे, यदि आज वह हमारे पास होते तो कम से कम आज हमें इस परिस्थिति का सामना तो नहीं करना होता। तब रमेश जी कहते, वही तो मैं कह रहा हूँ, जो उस वक्त मैंने पैसे अपनी छोटी बहन और बहनोई को दिए थे, आज वह वापस मांग लेते हैं और उन पैसों से तो हमारी बेटी आराम से जाकर बाहर पढ़ सकेगी। तब सुनीता जी कहती हैं, ठीक है, मांग कर देख लीजिए, अभी तक तो उन्होंने अपने मन से नहीं कहा, लेकिन हो सकता है मांगने पर दे दें। तब रमेश जी कहते हैं, तुम तो ऐसे कह रहे हो कि उन्होंने पैसे वापस नहीं किए जैसे उस वक्त को बहुत वर्ष हो गए हैं, सिर्फ दो वर्ष ही तो हुए हैं और सोच रहे होंगे कि जब भैया अपनी बेटी की शादी करेंगे तब हम पैसे वापस कर देंगे। मेरे बहन बहनोई थोड़ी ना कहीं भागे जा रहे हैं, देखना जैसे ही पता चलेगा कि पल्लवी डॉक्टरी की पढ़ाई करना चाहती है तो अभी पैसे भेज देंगे। आखिर मेरी प्यारी छोटी बहन निशा अपनी भतीजी पल्लवी को बहुत चाहती भी तो है। और याद है ना तुम्हें, निशा कहती थी कि पल्लवी की शादी में वह बहुत पैसा खर्च करेगी। तब सुनीता जी कहती, अच्छा ठीक है, फ़ोन लगाइए अब दीदी को। रमेश जी अपनी छोटी बहन निशा को फ़ोन लगाते और खुशखबरी देते हुए कहते, निशा तुम्हारी भतीजी ने पूरे स्कूल में टॉप किया है, बारहवीं में उसके फर्स्ट क्लास नंबर आए हैं। यही सुनकर निशा कहती, भैया यह तो बहुत बड़ी खुशी की बात है, आपको और भाभी को बधाई हो। हमारी पल्लवी तो पढ़ने में बहुत होशियार है। अब आप एक काम कीजिए, पल्लवी के लिए एक अच्छा सा लड़का देख लीजिए। देख लेना हमारी पल्लवी जिस घर में जाएगी वह घर तो खुशियों से भर जाएगा। वैसे यह भी कह रहे थे इनकी नज़र में एक लड़का है पल्लवी के लिए, बता रहे थे कि लड़का बहुत पैसे वाले घर का है, तो भाभी से कह दीजिए कि अब उसे घर के काम भी सिखा दें।
आखिर वक्त आ चुका है कि हम अपनी पल्लवी के हाथ पीले कर दें। तब रमेश जी कहते, निशा तुम क्या कह रही हो, अभी पल्लवी की उम्र ही कितनी है, हम तो उसे आगे पढ़ाना चाहते हैं। तब निशा कहती है, भैया आगे पढ़कर क्या करना है, वैसे भी लड़कियां चाहे जितना पढ़ लें उन्हें करना तो घर के ही काम है, तो फालतू में पैसे क्यों बर्बाद कर रहे हैं। लेकिन निशा, पल्लवी का कहना है उसका मन आगे पढ़ने का है और मैंने उसे कह दिया है कि मैं उसे आगे ज़रूर पढ़ाऊँगा और इसी विषय पर मुझे तुमसे बात करनी है, इसलिए मैंने तुम्हें फ़ोन किया है। तभी निशा रमेश जी को रोकते हुए कहती, अब भैया पल्लवी तो बच्ची है, वह क्या जाने क्या सही और क्या गलत है, लेकिन अब आप भी उसे आगे पढ़ाना चाहते हैं तो मैं इसमें क्या कह सकती हूँ। ठीक है, किसी कॉलेज से उसे बीए करा देना। मैं तो आपसे सिर्फ इसलिए कह रही थी शादी कराने के लिए कि रिश्ता बहुत अच्छा था, ऐसे रिश्ते बार बार थोड़ी ना मिलते हैं, पर जैसी आपकी और भाभी की मर्जी, वैसे जोड़ तो भाभी ही दे रही होंगी। तब रमेश जी कहते हैं, निशा हमारी बेटी पल्लवी चाहती है कि वह आगे पढ़े और तुम ही अभी कह रही हो कि पल्लवी बच्ची है, वह क्या जाने, तो मैं एक छोटी सी बच्ची की शादी कैसे करा सकता हूँ। और मेरी बेटी बीए करना नहीं आगे डॉक्टरी की पढ़ाई करना चाहती है और मैंने उससे कह दिया है कि मैं उसे आगे डॉक्टरी की पढ़ाई ज़रूर कराऊंगा और मुझे तुमसे और विकास जी से इसी विषय में बात करनी है। तब निशा कहती, भैया होश में तो बात कर रहे हैं, डॉक्टरी की पढ़ाई में जानते भी हैं कितना खर्च होगा, इतने सारे पैसे आएंगे कहाँ से। कोई ज़रूरत नहीं है भैया आपको पल्लवी को डॉक्टरी कराने की, ज़्यादा ही पढ़ने का शौक़ है तो उसे बीए कराइए और फिर उसके बाद उसकी शादी कर दीजिए, फालतू में पैसा क्यों बर्बाद करना। तब रमेश जी कहते हैं, निशा मैंने तुमसे इस जवाब की तो उम्मीद नहीं की थी, लेकिन ठीक है तुम्हें जो ठीक लग रहा है तुम कह रही हो, अब थोड़ी मेरी बात विकास जी से भी करा दो। निशा ने इशारे में विकास से कहा, भैया आपसे बात करना चाहते हैं। विकास ने भी इशारे में कह दिया कि कह दो मैं घर पर नहीं हूँ, क्योंकि वह जानता था कि अब बात पैसों पर आएगी। तब निशा कहती, भैया वह तो घर पर नहीं है, क्यों कोई ज़रूरी बात थी क्या? रमेश जी ने कहा, वह तुम्हें याद है ना कि जब तुम्हें घर रहना था तो तुमने मुझसे कुछ पैसे उधार लिए थे, वह वापस चाहिए। निशा ने ये कहते हुए फ़ोन रख दिया, भैया आवाज़ नहीं आ रही है। वहाँ रमेश जी हरो हरो कर रहे थे। तभी सुनीता जी ने कहा, क्या हुआ? रमेश जी ने कहा, शायद फ़ोन कट गया, निशा कह रही थी कि कुछ साफ सुनाई नहीं दे रहा है। तब सुनीता जी कहती, पैसों की बात की तभी दीदी को कुछ सुनाई भी नहीं दिया, कहीं ऐसा ना हो कि वह हमारे पैसे ही देना नहीं चाहती हूँ।
तब रमेश जी कहते, ऐसा कुछ भी नहीं है, निशा पैसे देने से पीछे नहीं हटेगी और अब मैं उसके घर पर ही जाकर उससे पैसों की बात करूँगा, चाहे कुछ हो जाए। मेरी बेटी डॉक्टर बनना चाहती है तो मैं उसे डॉक्टरी की पढ़ाई ज़रूर कराऊँगा। वहाँ दूसरी तरफ निशा विकास से कहती, आखिर आपने भैया से बात क्यों नहीं की? आखिर कब आप उनसे बात नहीं करेंगे? आज नहीं तो कल आपको भैया से बात तो करनी ही होगी और उनके पैसे भी वापस करने ही होंगे। ज़रा सोचा है अब भैया पैसे मांगेंगे तो आप क्या कहेंगे? विकास ने कहा, वही कहेंगे जो सच है। मैं तुम्हारे भैया से कह दूंगा कि अभी मेरे पास इतने पैसे नहीं कि हम उन्हें दे सकें। हम जिस परिस्थिति से गुजर रहे हैं उसके बारे में तुम्हारे भैया को बता देंगे। निशा ने कहा, क्या मतलब विकास? अब झूठ बोलने से क्या फ़ायदा, हमें उन्हें सब कुछ सच सच बताना ही होगा। क्या सच में विकास और निशा के पास पैसे नहीं थे या वह झूठ बोल रहे थे? और पैसा ना होने के कारण क्या रमेश जी अपनी बेटी का सपना तोड़ देंगे? जानने के लिए कहानी का अगला भाग जरूर देखें, जिसके लिए कर लीजिए चैनल को सब्सक्राइब, क्योंकि जब भी मैं लेकर आऊँ कहानी का नया भाग तो आप सभी को पता चल सके। कहानी पसंद आने पर चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा। Thanks for watching.